So hello guys, welcome back to another video of blog vlog. मैं हूं आपका होस्ट लक्ष्मण। आशा करता हूं आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं biconomy coin के बारे में। इस वीडियो में हम आपको सब कुछ बताने वाले हैं biconomy के बारे में। बेसिकली biconomy करता क्या है, biconomy के दो लाइव टूल्स भी हैं जो हम आपको दिखाने वाले हैं और बताने वाले हैं कैसे आप उन्हें यूज़ कर सकते हैं और आने वाले टाइम में इन टूल्स की वजह से biconomy के प्राइस में कितना इम्पैक्ट आ सकता है और ये बन भी सकता है आने वाले टाइम का एक काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट। साथ ही साथ आपसे बात करेंगे कि इनिशियल इन्वेस्टर्स को जो प्राइस मिला था biconomy का, उससे क्या डंप आने वाले टाइम में क्रिएट हो सकता है biconomy में, और साथ ही साथ देखेंगे कि चार्ट क्या सजेस्ट करता है कि आपको कब एंट्री लेनी चाहिए। आपको करके देंगे पूरा technical analysis about biconomy. तो अगर आप biconomy में इंटरेस्टेड हैं एंड आप इन्वेस्टेड हैं biconomy में या फिर इन्वेस्ट करना चाहते हैं biconomy में, तो I wish कि आप वीडियो पूरी देखें ताकि आपको काफ़ी अच्छा ओवरव्यू मिले that what is the coin, what it is doing and what should be your trading strategy in Biconomy. तो हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करे, पर उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा अपने व्यूज़ हमारी वीडियो के बारे में, ताकि हमें मिलता रहे आपका सपोर्ट और हम बनाते रहे ऐसा ही यूज़फुल कंटेंट आपके लिए। तो सीधे चलते हैं biconomy के कॉइन गेको पेज पे। यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोजेक्ट के मार्केट कैप की। तो the market cap right now is 90 million dollar. So it is basically a small cap project, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और मैक्सिमम टाइम फ्रेम में अगर देखेंगे हम biconomy में कितना डंप आया हुआ है, तो यहाँ पे चौदह डॉलर पे खुला था कॉइन एक्सचेंजेस पे on the first day and it is almost 97% down. तो आप देखेंगे जब से लॉन्च हुआ है डाउन ट्रेंड में ही है। स्टार्टिंग डेज में जिसने भी इन्वेस्ट किया होगा उसको गेन बुक करने का मौका नहीं मिला होगा। तो ये एक प्रोजेक्ट में काफ़ी सारे बैरियर्स खड़े कर देती है जब प्रोजेक्ट का प्राइस पंप होना होता है। ऐसा नहीं है कि नहीं पंप होगा इसकी वजह से, बट uh, बहुत सारे लेवल्स पे आपको प्रॉफिट बुकिंग दिखेगी क्योंकि काफ़ी लोग इंटरेस्ट लूज़ कर देते हैं cryptocurrency स्पेस से जब एक बियर मार्केट आती है। जो लोग रिसर्च करते हैं अपनी, उनको पता होता है उन्होंने क्या खरीद रखा है, वो दे स्टिल होल्ड, बट अगर जो बंदा कंफ्यूज है तो वो बेच देगा। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि biconomy करता क्या है। तो हम चलते हैं सीधा biconomy के वेबसाइट पे। अगर आपको biconomy के बारे में कोई भी डिटेल चाहिए तो आप कॉइन गेको पे आके ऑफिशियल कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस और ऑफिशियल वेबसाइट से जाके अपनी रिसर्च कर सकते हैं। तो अगर चलते हैं हम वेबसाइट पे, तो वेबसाइट पे यहाँ पे देख लेते हैं बेसिकली है क्या, next generation multi chain relayer protocol. So basically यहाँ पे मैं आपको इजी लैंग्वेज में समझाना चाहूँगा, इनकी दो ऐप्स हैं जिसका काफ़ी अच्छा, दो इनके प्रोजेक्ट्स हैं जिनका काफ़ी अच्छा यूज़ केस हो सकता है। एक है हाइफन जो हमने खोल रखा है अपने एक टैब में, हम आपको दिखाने वाले हैं अभी यूज़ करके कि उसमें क्या-क्या फीचर्स हैं और आप कैसे यूज़ कर सकते हैं और कैसे आने वाले टाइम में ये biconomy को एक काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट बना सकता है। तो ये है instant cross chain protocol. Cross chain protocol is कि मुझे आपको फॉर एग्जांपल, जैसा कि यहाँ पे एग्जांपल दे रखा है कि आपको लेयर वन से लेयर टू में अपनी cryptocurrency भेजनी है। फॉर एग्जांपल आप होल्ड कर रहे हैं अपना इथीरियम ऑन मैटिक, तो आप वो इथीरियम अपना मैटिक से मैटिक चेन पे भी भेज सकते हैं, ठीक है।
तो you can you you can even convert into USDT. आप ये प्रोटोकॉल यूज़ करके देख सकते हैं। I am not using it because I am not connecting my wallet over here. यहाँ पे इसके अलावा भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जैसे कि पूल्स। यहाँ पे आप cryptocurrency को स्टेक करके काफ़ी अच्छी एक पैसिव इनकम कमा सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये USDT Ethereum seven point Ethereum network पे अगर आप यूएसडीटी यहाँ पे स्टेक करते हैं तो आपको seven point three seven six percent का एनुअलाइज रिटर्न मिलेगा। एनुअलाइज मीन्स आपको सेवन परसेंट आपके यूएसडीटी पे मिलेगा। और आप देख सकते हैं यहाँ फार्म्स भी हैं, यहाँ पे और भी ऑप्शंस है कॉइन स्टेक करने के। biconomy को भी आप यहाँ पे स्टेक कर सकते हैं, ऑलमोस्ट सेम रिटर्न है। तो काफ़ी लोग ये करते हैं कि स्टेबल स्टेक करते हैं ऐसे, या तो यहाँ पे रिटर्न ज़्यादा होता तो ज़्यादा स्टेकिंग देखने को मिलती। तो आने वाले टाइम में शायद biconomy टीम यहाँ पे एनुअलाइज रिटर्न है जो काफ़ी बढ़ा सकती है, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छी एक बाइंग आ सकती है biconomy में। Maybe they are waiting for the right time. तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम भी रहती है ऐसी जगह पे अपनी थोड़ी cryptocurrency अगर आप लिक्विडिटी ऐड कर रहे हैं पूल्स में तो थोड़ा सा रिस्की होता है, research कर लीजिएगा करने से पहले। अगर हम बात करें फार्म्स की तो आप यहाँ पे फार्म्स में भी इस तरीके से अपनी cryptocurrency स्टेक करके आपको रिवॉर्ड मिलता है, बट वो रिवॉर्ड मिलता है दूसरे टोकन में। तो आप यहाँ पे अगर यूएसडीटी स्टेक करते हैं तो आपको biconomy मिलेगा पर डे। इस पूल में one one seven point nine three six Biconomy per day release हो रहे हैं जो लोगों को मिल रहे हैं। अलग अलग इस तरीके के पूल हैं, आप देख सकते हैं काफ़ी सारे पूल हैं, आप अपनी research कर सकते हैं। I am not promoting this app right now. आपको अगर करना है so you should know what is farming, you should know what are liquidity pools, और उसके बाद ही आप इन्वेस्ट करें इसमें। तो ये तो हमने बात कर ली एक टूल की। अगर हम दूसरे टूल की बात करते हैं जो है इसका main tool which is gasless, and it is one of the biggest technology. देखिए पास में मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, I was not bullish about Biconomy, but when I did my research right now तो मुझे ऐसा लगा कि this is a very great project to invest in. But मैं आपको अपनी स्ट्रैटेजी भी बताने वाला हूँ वीडियो के एंड में। तो पहले बात करते हैं गैसलेस की। Gasless allows dApps to pay gas fees on behalf of end users, resulting in superior user experience and smoother onboarding. तो ये भाई काफ़ी ही मेजर मेजर टूल हो सकता है आने वाले टाइम में वेब थ्री डेवलपमेंट के लिए। तो जैसा कि हम सबको पता है काफ़ी सारी म्यूज़िक इंडस्ट्री से रिलेटेड ऐप्स और काफ़ी सारी एंटरटेनमेंट से रिलेटेड ऐप्स, गेमिंग से रिलेटेड ऐप्स आ रही हैं ब्लॉकचेन पे, तो जिनको हम बोलते हैं डी ऐप्स और you can say dApps. तो वहाँ पे यूज़र को अगर कोई ट्रांजैक्शन करनी होती है तो they have to pay gas fees. कई कई नेटवर्क्स पे बहुत कम है और कई कई नेटवर्क्स पे थोड़ी ज़्यादा होती है, लाइक ऑन इथीरियम। तो अब ये एक बहुत बड़ा यूज़ केस लेके आए हैं जो कि डैप्स के लिए काफ़ी यूज़फुल हो सकता है। मैं बताता हूँ आपको कैसे हो सकता है। अब सपोज़ कोई बंदा है जो cryptocurrency स्पेस में है, he is invested into crypto currencies, वो तो ट्रांजैक्शन कर लेता है ईजिली ब्लॉकचेन पे और उसको गैस फीस भरने में प्रॉब्लम नहीं होती। बट अगर हमें बहुत मेजर अडॉप्शन चाहिए वेब थ्री पे तो हमें गैस फीस को नील करना पड़ेगा। तो अगर ट्रांजैक्शन कॉस्ट नहीं होगी तो ज़्यादा लोग इंटरेस्टेड रहेंगे वेब थ्री ऐप्स पे आने में। तो काफ़ी अच्छा यूज़ केस हो सकता है इसका, हमने आपको बता दिया। और यूज़र के लिए भी काफ़ी अच्छी चीज़ हो सकती है। आपको हो सकता है आने वाले टाइम में जो जो डैप्स biconomy का ये टूल यूज़ कर रहे होंगे गैसलेस, तो वहाँ पे आपको कोई गैस फीस नहीं लगेगी ब्लॉकचेन रिलेटेड ऐप्स यूज़ करने में। So it's a great app according to me, और it's we can say it's a great technology. आने वाले टाइम में बस आपको ये देखना है कि इसमें कितनी अडॉप्शन देखने को मिलती है। अब हम चलते हैं अपनी सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ पे। फर्स्ट मोस्ट तो इज़ ऑब्वियसली चार्ट्स, तो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ पे चलते हैं हम कि यहाँ पे जो ब्लॉक सॉरी biconomy का जो आईडीओ हुआ था या we can say IEO हुआ था, वहाँ पे क्या प्राइस था। तो आप देख सकते हैं आईईओ प्राइस था पॉइंट थर्टी और आईसीओ यहाँ पे जो हुआ था कॉइन लिस्ट पे it was around point two five और यहाँ पे पॉइंट वन फाइव पे भी हो रखा है आईसीओ। तो यहाँ पे अभी three point four five x gains पे हैं लोग और इनका जो वेस्टिंग शेड्यूल है ये किसी पे पंद्रह महीने है मैक्सिमम और किसी पे ढाई साल है। I have checked it, you can check it on coin crypto rank dot I O. It's a great tool, हम सारी वीडियोस में यूज़ करते हैं, आपके लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में नीचे दे रहा हूँ। तो हम चलते हैं अब सीधे चार्ट पे। हमने देख लिया है कि इनिशियल इन्वेस्टर्स को जो कॉइन है वो थर्टी सेंट्स पे मिला था, they are still in profit और उनका जो वेस्टिंग शेड्यूल है वो ऑल्दो इट्स स्लो, पर उनको जो वेस्टिंग से अनलॉक होंगे टोकन्स, तो जिस बंदे को इंटरेस्ट नहीं होगा biconomy में वो माइट भी सेल करेगा और वो उनकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी है। तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है। वेस्टिंग शेड्यूल थोड़ा लंबा है इसका, it is a good thing as well and a bad thing as well कि अगर अभी होता हो सकता है काफ़ी ज़्यादा सेल ऑफ अभी देखने को मिल जाता है मार्केट में, तो सही रहता प्राइस के लिए। बट ये चीज़ अच्छी है कि लॉन्ग रन में इनने काफ़ी लंबे समय के लिए रखा हुआ है इनका वेस्टिंग शेड्यूल, तो जो इनिशियल इन्वेस्टर्स हैं उनको इकट्ठे टोकन नहीं मिलेंगे कभी भी, तो वो डंप क्रिएट नहीं कर पाएंगे, थोड़ा बहुत कर पाएंगे पर बहुत ज़्यादा नहीं कर पाएंगे। तो अब चलते हैं biconomy पे चार्ट पे और देखते हैं भाई चार्ट क्या बोल रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि कब एंट्री लेनी चाहिए, कब एग्जिट लेना चाहिए, when to sell when to buy. So पहले देखते हैं वन वीक टाइम फ्रेम में biconomy क्या दिखा रहा है हमें। तो वन वीक टाइम फ्रेम में we can see we were in a major major down trend. वैसे ये डाउन ट्रेंड माना नहीं जाएगा बिकॉज जो एंगल है डाउन ट्रेंड का it is more than thirty to forty degrees. तो ये technical analysis में हम बनाने चाहिए क्योंकि फेल हो जाता है कई बार। देखिए साइडवेज मूव हो रहा है तो बंद कर देते हैं इसे, but still we can see it's in down trend जब से ही ये टोकन आया है। और ये रीज़न भी रहा है एक तो कि मार्केट अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही और पर इनका यूज़ केस अच्छा है, आने वाले टाइम में बहुत अच्छा एक गेन देखने को मिल सकता है। अभी हम देख रहे हैं वीकली में, तो वीकली में तो हमने देख लिया है कि we are in a down trend. अब हमने वीकली यूज़ करके वन डे टाइम फ्रेम के लिए बनाए हैं कुछ लेवल्स जो आपको ध्यान में रखने चाहिए वाइल बाइंग biconomy. साथ ही साथ हम दो इंडिकेटर्स की हेल्प लेंगे to try and understand more that what we can see in past in sorry in next few months और नेक्स्ट डेज। तो यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं बॉलिंजर बैंड को और स्टोकेस्टिक आरएसआई को। तो पहले हम चलते हैं वन डे टाइम फ्रेम में। हमने एक बहुत क्लियर चीज़ यहाँ पे देखी है दैट दिस ग्रीन जोन जो आप यहाँ पे देख रहे हैं जिस पे मेरा कर्सर है, आई होप आपको दिख रहा होगा, मैं थोड़ा जूम इन ऑन कर देता हूँ। तो this is a important zone for Biconomy. यहाँ पे हमने एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार सपोर्ट लिया। I am including the wicks as well. इसको थोड़ा सा और स्ट्रेच कर सकते हैं, एक बार मैं स्ट्रेच कर देता हूँ।
So this is the zone basically. तो यहाँ पे आप जोन देख सकते हो पॉइंट फोर एट सिक्स सेंट से लेके पॉइंट फोर फाइव तक है। यहाँ से अगर प्राइस नीचे चले जाता है तो आपको पॉइंट थ्री सिक्स पे जाता हुआ दिखेगा biconomy, बिकॉज जो नेक्स्ट सपोर्ट है वो यहीं पे मिलेगी biconomy को। और उसके बाद अगर इसको भी ब्रेक कर देता है तो we can see a clear dump in Biconomy. देखिए मार्केट कंडीशन बहुत ज़रूरी है, प्रोजेक्ट कितना भी अच्छा हो मार्केट कंडीशन अच्छी होगी तो ही आपको एक पंप या डंप, पंप देखने को मिलेगा प्रोजेक्ट में। और अगर हम देखते हैं अभी तो we are basically in a sideways consolidation. अगर जैसा यहाँ पंप आपको देखने को मिला है, यहाँ से जैसे हम पंप हुए थे, अगर यहाँ साइडवेज मूवमेंट हो गया, अगर बिटकॉइन का प्राइस पॉजिटिव चलता है तो हो सकता है कि इस लेवल से biconomy में भी आपको एक प्राइस पंप देखने को मिल जाए। हंड्रेड मिलियन डॉलर का मार्केट कैप का प्रोजेक्ट है तो कभी भी 500 मिलियन डॉलर हो सकता है, मुझे ऐसा लगता है। यहाँ से ऑब्वियसली नीचे भी जा सकता है, तो बिटकॉइन को हमेशा कंसिडरेशन में रखना कि मार्केट में कैसा मूव है। जब अप ट्रेंड हो अगर आप तब एंट्री लोगे तो आपको ज़्यादा फायदा होगा instead of buying in down trend and holding. तो यहाँ पे आप देख सकते हो the next level I have seen for, okay let's draw one more level over here. मुझे ऐसा लगता है कि हमें यहाँ भी बुकिंग कर लेनी चाहिए। अगर आप करंटली प्लान कर रहे हो, uh, biconomy में एंट्री लेने के लिए, या फिर आप खरीद चुके हो और आप बाइंग कर रहे हो और ज़्यादा, तो आपको एक चीज़ देख लेनी चाहिए। मैं आपको एक चीज़ दिखाने वाला हूँ। यहाँ से अगर हमें एक बाउंस देखने को मिलता है, एक अपवर्ड कैंडल देखने को मिलती है, तो the next major resistance for us could be over here. तो यहाँ पे आपको थोड़े बहुत पार्शियल प्रॉफिट बुक कर लेने चाहिए। और पार्शियल प्रॉफिट बुक करके फ़ायदा क्या होता है आपको कि जो आपको लॉन्ग टर्म होल्डिंग करनी है फिर आप अपने प्रॉफिट से कर सकते हो, आपकी कैपिटल हो जाती है सेव। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर यहाँ से यहाँ तक biconomy का प्राइस चले जाता है तो वी वुड सी, देखते हैं कितना गेन मिलेगा हमें देखने को। पंद्रह दिन में हमने देखा है यहाँ तक जा सकता है, सिक्सटी टू परसेंट तक का गेन है, हो सकता है जल्दी भी मिल जाए क्योंकि यहाँ पे मार्केट कैप कम है और प्रोजेक्ट काफ़ी अच्छा है, तो पंप भी देखने को मिल सकता है। एक हमें और ट्रेंड देखने को मिल रहा है यहाँ से, इसको भी कंसिडरेशन में ले लेंगे अगर हम चार्ट बनाते हुए, तो this could really help us. तो यहाँ पे हो सकता है एक हमें ब्रेकआउट देखने को मिल जाए विद इन फ्यू डेज। तो आपको अगर ब्रेकआउट देखने को मिले तो आपको यहाँ पे sixty to seventy percent profit, partial profit भले ही आपको बुक करना चाहिए। और अगर यहाँ पे आपको एक ग्रीन क्लीन कंफर्मेशन मिले विद गुड वॉल्यूम, अगर हमने ये लेवल तोड़ दिया तो the next level would be around one dollar, जहाँ आपको ऑलमोस्ट टू, टू एक्स का गेन हो जाएगा। तो आपकी मर्जी आप कौन से लेवल पे बुक करने वाले हो। I am not right now buying Biconomy because bitcoin is not certain right now. तो बट मुझे प्रोजेक्ट अच्छा लगा, मैं श्योरली इसमें एक बार अपनी होल्डिंग ज़रूर बनाना चाहूँगा, ट्रेड ज़रूर लेना चाहूँगा। मेरी स्ट्रैटेजी ये रहेगी जब भी मैं बाई करूँगा, अगर मेरे पास हंड्रेड डॉलर्स होंगे तो अब मैं बीस डॉलर से बाइंग करूँगा, ताकि अगर डिप आ जाए तो मेरे को कोई दिक्कत ना हो डिप बाई करने में। और मेरे ट्वेंटी डॉलर्स पे भी अगर मुझे सिक्सटी परसेंट या हंड्रेड परसेंट गेन मिलता है तो मैं वो प्रॉफिट बुक करके प्रॉफिट को होल्ड कर लूँगा, कैपिटल अपनी फ्री कर लूँगा। इससे ये होगा कि अगर मुझे लगता है biconomy एक बिलियन डॉलर प्रोजेक्ट है, अगर इसकी बिलियन डॉलर मार्केट कैप चली जाती है आने वाले टाइम में, तो जो ट्वेंटी एक्स गेन होगा वो मेरे प्रॉफिट्स पे होगा और कैपिटल मैं अपनी सेव कर चुका हूँ जिसको मैं कहीं और भी लगा सकता हूँ। तो अगर आपको मेरी स्ट्रैटेजी पसंद आई तो आप बिल्कुल कमेंट करके भी बता सकते हो, तारीफ भी कर सकते हो, थोड़ा अच्छा लगेगा, और साथ ही साथ फॉलो भी कर सकते हो इस स्ट्रैटेजी को। तो यहाँ से दो, दो क्लीन रेजिस्टेंस से आप देख सकते हो, अगर ब्रेकआउट मिलेगा हमें तो बिल्कुल आपको ये देखने को मिल सकता है कि हम इस जोन में चले जाएं, which is a major zone, major major zone for booking profits. आप देख सकते हैं ऑल्दो यहाँ पे काफ़ी गैप है 2.20 डॉलर से लेके 2.70 डॉलर तक। ये हमने वन वीक टाइम फ्रेम में देख के बनाया है, तो चार्ट बढ़िया चलेगा, इसमें मूव होगा। तो आने वाले टाइम में हम इस चार्ट को देखेंगे और देखेंगे कि कितना सक्सेसफुल रहा है ये चार्ट। तो अगर आप देखना चाहते हैं तो आई होप आप सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे चैनल को और रिस्क फ्री होके ही इसमें इन्वेस्ट करेंगे। ज़्यादा पैसे मत लगाइए किसी भी चीज़ में। Always book profits and ride your profits to the top. So I like Biconomy. तो यहाँ पे बस मेरी इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी मैंने आपको बता दी है। तो हो सकता है जब यहाँ से मुझे ब्रेकआउट देखने को मिले तब भी मैं ट्रेड ले लूँ, क्योंकि ज़्यादा लालच हमें नहीं करना है while trading in alt coins. ऐसा नहीं होता कि कोई चीज़ 97% डाउन है अपने ऑल टाइम हाई से तो दोबारा 99% नहीं डाउन हो सकती। तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है। कॉइन काफ़ी अच्छा है, टेक्नोलॉजी काफ़ी अच्छी है। अगर आने वाले टाइम में डैप्स को इनकी टेक्नोलॉजी जो कि लग भी रही है, न्यूज़ में है भी इनका नाम काफ़ी ज़्यादा, तो डैप्स और ज़्यादा इसको जितना अडॉप्ट करेंगी और ज़्यादा फ़ायदा होगा डैप्स का, उससे आप लोगों का, मेरा भी बहुत फ़ायदा होगा। हम लोग डैप्स को यूज़ कर पाएंगे without paying any gas fees. So it's a great token. मिलते हैं दोबारा नई वीडियो, नए कंटेंट और नई अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ के साथ ब्लॉग ब्लॉग पे। सॉरी आज की वीडियो थोड़ी लंबी रही है, एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आई होप आप लाइक ज़रूर करोगे वीडियो को और शेयर करोगे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, ताकि मुझे मिलता रहे सपोर्ट ऐसी ही वीडियोस बनाने के लिए आपके लिए। मिलते हैं दोबारा, ध्यान रखिएगा।